कहानी लेखन। आओ जानें।
बच्चों, क्या आपने कभी कहानी सुनी है? अगर हाँ, तो किन से सुनी है? सच कहा, दादी या नानी से। दादी और नानी की कहानियाँ हमें जीवन को जीने की सीख देती हैं। ऐसी ही कुछ कहानियाँ हम किताबों में भी पढ़ते हैं। तो आइए ऐसी ही कुछ लघु कहानियों को पढ़ें और हम भी ऐसी ही कुछ रोचक कहानियों की रचना का अभ्यास करें। कहानी लिखने के कई माध्यम हैं। चित्रों की सहायता से, सहायक शब्दों के माध्यम से या फिर मुख्य बिंदुओं के आधार पर भी कहानी लिखी जा सकती है। कई बार तो केवल कहानी के शीर्षक या सीख सुनकर ही हमें कहानी लिखने की युक्ति सूझ जाती है। आओ पढ़ें। बलवान कौन? एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। हवा ने कहा, मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ। सूरज ने हवा से कहा, मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। इतने में हवा की नज़र कोट पहने एक आदमी पर पड़ी। हवा ने कहा, इस तरह बहस करने से अच्छा है, आज हम देख लेते हैं कौन बलवान है। जो इस आदमी की कोट उतरवा देगा, वही बलवान कहलाएगा। यह कहकर हवा ने अपनी गति बढ़ा दी और तेज हवा बहने लगी। हवा के बहाव से उस आदमी की टोपी उड़ गई, किंतु उसने अपने कोट की बटन लगा ली ताकि उसे ठंड ना लगे। हवा थक गई। यह देख सूरज ने अपनी गर्मी बढ़ा दी। सूरज की तेज किरणों से गर्मी बढ़ने लगी। पहले तो उस आदमी ने अपने कोट की बटनें खोली। बटन खोलने पर भी जब उससे गर्मी सही न गई, तब उसने मजबूरन अपना कोट उतार दिया। आदमी के कोट उतारते ही हवा ने अपनी हार मानी और कहा, आज मैंने मान लिया कि आप अधिक बलवान हो। अगली कहानी, दो घड़े। एक बार एक नदी में जोरों की बाढ़ आई। तीन दिन बाद बाढ़ का ज़ोर कुछ कम हुआ। बाढ़ के पानी में ढेरों चीज़ें बह रही थी। उनमें एक तांबे का घड़ा एवं एक मिट्टी का घड़ा भी था। दोनों अगल-बगल ही तैर रहे थे। तांबे का घड़ा थोड़ा घमंडी था। अपनी ताकत का दिखावा करते हुए उसने मिट्टी के घड़े से कहा, अरे भाई, तुम तो नरम मिट्टी के बने हो और नाजुक भी। अगर तुम चाहो तो मेरे पास आ जाओ। मेरे पास रहने से सुरक्षित रहोगे।
मिट्टी का घड़ा बोला, मेरा ध्यान रखने के लिए धन्यवाद, किंतु मैं आपके पास आने की हिम्मत नहीं कर सकता। आप बहुत बलवान हैं और मैं ठहरा कमज़ोर। कहीं हम आपस में टकरा गए तो मेरे टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। यदि सचमुच आप मेरे हितैषी हैं तो कृपया मुझसे दूर रहें। इतना कहकर मिट्टी का घड़ा तांबे के घड़े से दूर चला गया। हमने सीखा चित्रों और सहायक शब्दों के।